जी हाँ नमस्कार साथियों, एक और बड़ी खबर पाली जिले से मिल रही है। पाली के रास थाना क्षेत्र से एक प्लॉट को लेकर पारिवारिक विवाद का एक और बेहद बड़ा मामला सामने आ रहा है, जहां पर मामले की जांच करने पहुंचे पाली एसपी राजेंद्र दुष्यंत का कहना है कि घटनाक्रम रास थाना क्षेत्र के रूपनगर सरहद का बताया जा रहा है। वहीं पुलिस का कहना है कि घटनाक्रम तेईस मई का, जहां पर एक जमीन के विवाद में उमेद राम और बिरजू देवी पर उनके बेटों के द्वारा एक गाइड राम और पप्पू राम दोनों ने विवाद हो जाता है, जहां पर गाइड राम बेटा ने बड़ा वारदात को अंजाम देकर मौके से फरार हो गया था। फिलहाल पुलिस प्रशासन को पाली के रास थाना क्षेत्र के पहाड़ी इलाके में इनपुट होने की सूचना मिली थी। ऐसे में मौके पर पुलिस प्रशासन मौके पर पहुंची और पहाड़ी इलाके में तलाश कर रही है। वहीं मामले की जांच में सामने आ रहा है कि पारिवारिक विवाद के चलते महिला और बुजुर्ग दोनों की हालात ठीक न होने के बाद अजमेर रेफर किया गया था, जहां पर 25 मई को इलाज के दौरान महिला को घोषित कर दिया है। उधर मामले की जांच करे पुलिस प्रशासन का कहना है कि बेटे के बादर राम बावरी की रिपोर्ट के मुताबिक मामला दर्ज कर लिया है। फिलहाल मामले में फरार आरोपी की तलाश की जा रही है। रास एसएचओ गोपाल राणा ने बताया कि आरोपी मजदूरी का काम करते हैं और उनके पहाड़ी क्षेत्र में छुपे होने की सूचना मिली है। टीम के साथ पहाड़ी क्षेत्र में तलाश में जुटे हुए हैं। फिलहाल दोनों के खिलाफ मामला दर्ज कर अनुसंधान शुरू किया जा रहा है। सो दोस्तों, आप सभी को इस प्रकार की खबर दिखाना विचलित करना नहीं बल्कि समाज में घटित होने वाली सभी घटनाओं से सचेत रखना है। सो दोस्तों, प्रदेश भर की तमाम खबरों के लिए बने रहिए चैनल से। अगर आप चैनल से नए जुड़े हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।